इस वीडियो में हम जानेंगे तोरक और इलेक्टिक डाइपूल के बारे में टाइपूल दो इक्वल एड अपोजिट चार्ज से मिलकर बनता है एक चार्ज पॉजिटिव और दूसरा नेगिटिव होता है दोनों चार्ज के बीच में फोर्स ओफ एट्रेक्शन होता है दोनों चार्ज को अगर कुछ डिस्टेंस पर सेपरेट रखा जाए तो इस तरह की चार्ज कॉंपिनिशन को इलेक्टिक डाइपूल कहते हैं अगर इस डाइपूल को यूनिफॉर्म इलेक्टिक फील्ड में रखें तो इसके नेगिटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज पर फोर्स एक्जर्ट होता है ये फोर्स एलेक्टिक फील्ड की वज़ा से होता है दोनों चार्ज पर फोर्स की डाइरेक्शन अपूजिट डाइरेक्शन में होती है फोर्स एक्जर्ट होनी की वज़ा से दोनों चार्ज अपूजिट डाइरेक्शन में मूव करते हैं इस टर्निंग मुवमेंट को हम टोर्क कहते हैं टोर्क की वैल्यू इलेक्टिक फील्ड और डाइपोल के चार्ज पर डिपेंड करती है खील लाइपोल के डिपेंड रिफंवे लाइपोल के लिए खुलमाच करते हैं